वेलकम टू नॉलेज एकी विशेक आप सभी का स्वागत है नॉलेज एकी विशेक की लेटस्ट अपडेट के अंदर और आज के हमारी अपडेट होने वाली है टाटा स्टील जेटी की नैस्ट रिक्वार्मेंट से रिलेटेड एक इस पर चर्चा करेंगे उसी के रिगार्ड सब कुछ आपको बता देंगे थाकि आप लोग कभी भी आगे अगर अपलाई करते हैं तो आपको वहाँ पर दिक्कत ना हो तो आश्या स्टाट करते हैं अपनी वीडियो को तो देखिए जैसा कि आप सभी को पता है टाटा स्टील जेटी के जो से लास्ट वेकेंसी आई थ क्योंकि में भी हो सकता है उस समय कोविट का पीरेट चल लाता है तो रिक्वार्मेंट प्रोसेस के अंदर यहाँ पर डेले हुआ था लेकिन मेरा मानना ही कि अभी यह टाटा स्टील जेटी की वेकेंसी आपको जो है अभी जो दोचार बाइस माही या निए आपको तेईस क छाहिगा रहे हैं तो अभी से अपनी थोड़ी सी प्रेप्रेरेशन को स्ट्रॉंग करें क्योंकि बहुत सारी अधर कंपनीज भी होती है 22 की बगन से आने में time इसमारे भी लग गया क्योंकि यहाँ पर 2020 के आपको बता को समय COVID का period चल ला था company losses में थी लेकिन अब क्या है टाटर स्टील को भी हर जाल यहाँ पर company में जो है अपने candidate को hire करना पड़ेगा क्योंकि उसको लिए भी वहाँ पर लिकत होती है बाकी अब यहाँ पर बात कर लेते हैं थोड़ा सा 80 के बारे में तो फ्रेंट सेटी का रिजल्ट अब तो मैं कह चुका हूं overdue हो चुका है क्योंकि मुझे जो डेट लग रही थी कि आज से दस दन पहले ही डिये था लेकिन अभी था तो उमीद है कि एक रेजल्ट आप लोग को आप जो है जल्दी देखने को कभी भी मिल सकता अब इसकी कोई डेट नहीं है हो जाज आज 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 सकता काल आज हो सकता हो 3-4 दिन के बाद भी आए तो कभी भी रेट आसकता तो उसमें मैं इसमें comment नी करूँगा कि कभाय का क्योंकि मैं जो कहना चाहरा था date मिरे तो लगा रहा था कि 15 दिन महा जाना चाहिए क्योंकि लास्ट यह जब 80 का आये था तो उसमें आ गया था लेकिन इस बार यहाप लोग को देखने को मिल सकता है वागी यहाँ पर कुछ कैंडिडेट के और वी एक दो डाउट है वो सेलरी से रिलेटेड डाउट बनना है कि अंदर यहाँ पर सेलरी कुछ लोग बता रहे हैं कि उडिसा के अंदर 17,000 उपई के बल सैलरी मिलती है या फिर 16,000 उपर सैलरी मिलत पताऊंगा आप लोग को कोई आपकी डाउट वाली बात नहीं है बाकी बहुत सारे रिक्वार्मेंट आपके आगो हैं जैसे HPCL का इसकी आप त्यारी करिए SSCJ का रिक्वार्मेंट आरा उसकी करिए BSF Water Wing के अंदर भी आपका Mechanical की वेकंसी आप उसकी त्यारी कर सकते हैं औ उनको भी आप अपलाई कर दीजे और भी मतला बहुत सारे डिपार्मेंट हैं जिसके अंदर गौर्मेंट जॉब्स आई हुई है आप उनके लिए अपलाई करिए और अपनी त्यारी को लगातार कंट्यूने जालो रखिए तेकि बहुत से Candidate के दिमाग में मित रहता है कि मेरी आज vacancy आई मैं आज से त्यारी करूँगा तो मेरा अगले एक दो महिने में त्यारी हो जाएगी और मैं exam cross कर दूँगा ऐसा नहीं है अगर आपकी माली जाप आज से त्यारी करना चालू करते हैं तो आप मान के चलिए कमसे हम एक देर साल दो साल के बाद जो आप फॉ वो अपने आपको ऊपर करिए और आगे आगे दीरे दीर करके अपने आपको 18 साल का समय दीजे जो भी नए गंडिडेट है अपने आप लिए एक देर साल का समय आप देंगे तो दीरे दीर करके आपके अंदर प्रोग्रेस बनेगी और आप आसानी से जो है exam cross करने की कर सकते हैं और आपका जैसे की ग्राइट लेबल की पोस्ट होती है उनमे भी electronics वाले या अधर जा सकते हैं इससे मैं चैसी CHSL का भी आप लोग को बता को पेपर हुआ भी दोती है इन दिन पर ले NTPC का ही पेपर होने बाला है गुरूप D का भी आपका पेपर एकाद महीने के अंदर हो जाएगा और भी बहुत सारे exam है जिनकी आप लोग ट्यारी कर सकते हैं और बिना रुके आप लोग कर सकते हैं तो जिनका भी Tata Steel JT के अंदर नहीं हुआ वो परशान अपने आगे की फर्दर त्यारी जारी रखे कभी नगे उनका भी यहां पर सेलेक्शन हो जाएगा अगर वो महनत और दिल के साथ यहां पर लगन के साथ यहां पर महनत करेंगे तो उनके लिए यहां पर हो जाएगा बाखी Tata Steel JT की वेकंसी मैंने आपको बता दिया जो भी इसका वेट कर रहा है वह अब थोड़ा सा अबने रुकना पड़ेगा लेकिन यह है कि एक दर साल के अंतर यहां पर वेकंसी आपको Tata Steel JT की जरूर देखनों को मिलेगी इस बार थोड़ा जल्दी मिलेगी जो मुझे लगता है क्योंकि इस बार कंपनी ने आपने देखा हो वीडियो बना दी और आगे फर्दर जो भी आपकी BSF JT कभी आपका पेपर जल्दी आप लोग को देने को देखने को मिलेगा और एक आपका BIS में अंदर आई थी Bureau of Indian Standard के अंदर भी यहां पर जॉब ती उसका भी आप लोग को मेना मानना है कि आपका उसका कि किसी भी समय आपका उसका नोटिफिकेशन आ सकता है कि आपका एक्जाम उस डेट में है क्योंकि उसका आप लोग जानते हैं शायद 30 अपरेल तक उसका एपलाई हुआ है या कुछ ऐसी 25 अपरेल तक तो उसके बाद आपका जून तक अपलाई हुआ है और जब भी जब तक भी दिल लगा के तैयारी करिए और ये छोड़ो दीजे कि सेलेक्षन आज होगा की काल होगा बस आप तैयारी करते रहिए और अगर जिसको financial थोड़ी दिक्कत रहती है जिसे लगता है कि आपको financial वह खाली थ्यारी नहीं कर सकता थो वो एक काम कर सकता है वो अपना आस-पास के जो भी जो मतलब छोटे बच्चे हैं या जो भी कोई भी छोटा मोटा कॉलेज ऐसा अगर डिप्लोमा कर हुआ है तो आइटे कॉलेज में भी एज इस इंस्ट्रक्टर पढ़ा सकता है और जाके उसे ट्राई कर सकता है प्रैविट कॉलेज में प्रैविट कोचिंग दे सकता ह फिर सकता है बहुत सारे इंकम के सोरसे होते हैं जो आप लोग अपलाई कर सकते हैं जिनके पास दिक्कत होती है उनको यह है कि आप आज पास अपना जो है कोई student को पढ़ा है 12th level के पढ़ा सकते हैं 10th level के पढ़ा सकते हैं तो उनको home tutor में मतलब tuition बगारा 2-4 गंटे की देखे आप अपने self-dependent बन सकते हैं जो भी आपका पैसा बगारा होता उसमें आप लोग यूज कर सकते हैं आपको वहाँ पर कर्चा कुछ से परवार वालों सो मतलब नहीं मांगना पलेगा बाकी मां यही कहूंगा आप लोग त्यारी करते रहिए दिल लगा के त्यारी करते रहिए कभी भी त्यारी waste नहीं जाती है कहीं न कहीं उसका आपको जरूर फाइदा मिलेगा और आपका 100% सेलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा आज किसी गॉर्मेंट में नहीं तो किसी प्रावेट सेक्टर में हो जाएगा प्रावेट सेक्टर में भी अगर होगा तो आप जो अच्छा निकलने वाला होगा वो गॉर्मेंट सेक्टर से भी अच्छा प्रावेट सेक्टर के अंदर भी अचीमेंट कर सकता है ऐसा कुछ नहीं कि जो government job में होता है वही एक अच्छा achievement करता है जो private sector के अंदर होता है वो भी बहुत अच्छा achievement कर सकता है तो उसके आप बिल्गुल भी tension ना लें बस आप फटा फट अपनी त्यारी पे ध्यान दें मेहनत करते रहें मेहनत करेंगे आपको सफलता मिलेगी और करता है